हलो दोस्तो मैं हूरूबी और रूबी की रसुई में आपका स्वागत है आप सभी कैसे हैं उम्मीद करती हूं कि आप सभी अच्छे होंगे आज मैं बना रही हूं पालवाली डाल जिसको दर्वजिया भी बोलते हैं यह खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही जल्द बनका तयार हो जाती है चलिए बीड़ी शुरू करते हैं दर्वजिया बनाने के लिए सबसे पहले हमने इसमें कड़ाई चड़ा दिए और इसमें एक ग्लस के लगबा पाई डाल देंगे पानी को थोड़ दिर हम गरम होने देंगे पानी खौले लगा है अब इसमें हमने आदा कप के लगबा अहट की डाल ले दी इसी में इसको डाल देंगे इसमें थोड़ा सा हम स्वादनुसा नमक भी डाल देंगे इसको हम पकल देंगे दाल पक चुकी है अब हम इसमें बालक काटी थी हमने थोड़ी और इसमें महीं टुकडों में इसको काट लिया चि बारी बारी और इसमें डाल देंगे यह आप और पालक सभी इसी में डाल देंगे इसको भी थोड़ा सा पकने देंगे तो दिन अड़ा लिव भाजी हमारी थोड़ी पक चुकी है अब इसी में थोड़ा सा जैमने आटा गोल लिया था इसी में थोड़ा मिक्स कर देंगे एक चम्माट दो चोनी चम्माट अब रखेए आटा को बिया था इसमें मिक्स कर देंगे यह डालने से भाजी अच्छी बनते है पित्री विनी बनती एक सी बनती है वंदल पोत अच्छी बनते है से यह हरी पत्ती और हरी मिर्ची का पेस्ट जेई सी जेई वियसी में डाल देए और जे अद्रक लेसोन का पेश्ट ये भी इसमें डाल देंगे सभी को मिक्स कर देंगे कि पालक की भाजी फ्रेंड बहुत हैल्दी में होती है खाने में बहुत स्वार्श बनती है यह बनाके आप लोग भी सभी को खिलाईएगा बहुत स्वार्श लगती है बस इसी तरह दो मेट और पेट में देंगे अब हाजी हमारी तैयार हो जाएगे अब इसमें हम तड़का लगा लेते हैं तड़क लगाने के लिए इसमें लेंगे हम एक चम्मक देशी घी अब तेल से भी लगा सकते हैं पर हम देशी घी से लगा रहें तेल गी को मेल्ट होने देंगे रिजली नमारा करम हो चुका है अबइस में डाल देगे हम लेसटी की कली है इसको यो मजञते है इसको हम एक पर देंगे इसको हम जब तक लाला आ ख्यांने अब इसमें इसको मिला देगी देखी दोस्तों हमारी पालक वाली दाल दर्वचिया तैयार हो चुकी है देखिए कितनी अच्छी वनी है एर खाने बहुत ही स्वाड़िश लगती है आप दो भी इसको ट्राइब कीजिए वीडियो पसंद आई हो देश्कों लाइक कीजिए श रादेब कीजिए शुकी स्वाड़िशvida स्वाड़िश